हेलो एवरीवन, मैं हूं स्वाति और आज हम बनाएंगे एग्ग्लेस चॉकलेट केक। इस टेस्टी से केक के साथ आज मैं आपको इसका एक इजी और क्विक Cake Decoration भी बताने वाली हूं, जिसे आप आसानी से इसे अपने घर में एक मिनट में ही बना सकते हैं, बिना व्हिपिंग क्रीम के और बिना चॉकलेट गनाश के। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपने मेरा channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं नई recipe अपलोड करूं आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसके INGREDIENTS के साथ। एक कप maida, 200 ml condensed milk, 100 gram unsalted soft butter, 2 tablespoon पिसी हुई शक्कर, 2 टेबलस्पून Coco Powder, आधा कप पानी, 2 टीस्पून वाइट विनेगर, 1 टीस्पून Vanilla Essence, 1 teaspoon Baking Powder और आधा टीस्पून Baking Soda. सबसे पहले हम केक टिन को तैयार करेंगे। इसके लिए केक टिन के साइड्स में और बॉटम में अच्छे से बटर या तेल लगा लेंगे। जैसे ही बटर हमारा अच्छे से लग जाए, अब हम इसमें नीचे पार्चमेंट पेपर बिछा देंगे। पार्चमेंट पेपर से केक केक टिन से आसानी से निकल जाता है। आप चाहे तो मैदे को भी डस्ट कर सकते हैं। इस समय हम अपने अवन को प्रीहीट करने के लिए लगा देंगे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे। नेक्स्ट हमें सारे ड्राई INGREDIENTS को छानना है। इसके लिए सबसे पहले हम एक छन्नी में मैदा ले लेंगे, Baking Powder और Baking Soda, और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए छान लेंगे। नेक्स्ट इसी में हम अपनी पिसी हुई शक्कर ऐड करेंगे और Coco Powder को भी ऐड कर लेंगे। इन चीज़ों को भी हमें अच्छे से छान लेना है ताकि इनमें कोई भी गुठलियां ना रहे। जैसे हमारी ड्राई INGREDIENTS अच्छे से छन जाए, उसके बाद हम इन्हें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि Baking Powder और Baking Soda सारे मैदे में इवनली मिक्स हो जाए। अब हम एक बड़े बोल में Condensed Milk ले लेंगे और नेक्स्ट हम इसमें अपना अनसॉल्टेड सॉफ्ट बटर मिक्स कर लेंगे। याद रहे कि दोनों INGREDIENTS हमारे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। अब इस बटर और Condensed Milk को हमें 6 से 8 मिनट के लिए बीट करना है। मैं यहाँ इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो हैंड विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। लो स्पीड पे पहले हम इसे बीट करेंगे और धीरे-धीरे स्पीड को बढ़ाते जाएंगे हायर स्पीड की तरफ। 6 से 8 मिनट बाद हम देखेंगे कि मिक्सचर हमारा अच्छे से फिट चुका है, ये लाइट भी हो गया है और फ्लफी भी हो गया है। अब नेक्स्ट हम इसमें अपने ड्राई INGREDIENTS जो हमने छान के रखे थे उसे मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को हमें धीरे-धीरे ही मिक्स करना है, बहुत तेजी से मिक्स नहीं करना है, नहीं तो जो इसमें एरिएशन हमने बीटिंग से डेवलप किया है वो चला जाएगा और केक हमारा फूलेगा नहीं।
इसे मिक्स करने के बाद अब जो हमने हाफ कप वाटर लिया था उसमें हम Vanilla Essence और वाइट विनेगर को ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम आधा आधा करके अपने केक के बैटर में डालेंगे। आधा डालने के बाद फिर से हम बीटर की मदद से इसे थोड़ा सा 10 से 12 सेकंड के लिए मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाए, अब हम इसमें बाकी का बचा हुआ भी वाटर मिक्सचर डाल देंगे और फिर से बीटर की मदद से मिक्स कर लेंगे 10 से 15 सेकंड के लिए। इसे हमें याद रहे कि बिल्कुल भी ओवर बीट नहीं करना है। जैसे मिक्सचर हमारा मिक्स हो जाए, अब बोल के साइड्स को हम स्क्रेप कर लेंगे और केक का बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी है और ये बहुत फ्लफी भी हो गया है। अब इस केक बैटर को हम केक टिन में डाल देंगे। केक टिन के नीचे एक किचन टॉवल रखेंगे और इसे टैप करते हुए हम थोड़ा सा सर्कुलर मोशन में घुमाएंगे, जिससे हमारे सारे एयर बबल्स भी निकल जाएंगे और ऊपर की जो लेयर है वो भी फ्लैट हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि कैसे एयर बबल्स फट रहे हैं। इससे हमारा केक इवनली बेक होगा। अब इस केक टिन को हम प्री हीटेड ओवन में रखेंगे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 20 से 25 मिनट के लिए। मेरे इस केक को बेक होने में 23 मिनट्स लगे हैं। आप भी 20 से 22 मिनट बाद एक बार चेक कर लीजिएगा। केक हमारा बेक हुआ है या नहीं, इसे पहचानने के तीन तरीके हैं। नंबर वन, केक अपने साइड्स छोड़ देगा केक टिन से, इसका मतलब केक हमारा तैयार है। नंबर दो, केक को हम थोड़ा सा प्रेस करके देखेंगे तो वो फिर से रिटर्न ऊपर की तरफ आ जाएगा, मतलब वो स्पॉन्जी भी बना है और तैयार भी है। और नंबर तीन, हम इसमें एक नाइफ डाल के देखेंगे सेंटर में, अगर नाइफ क्लीन निकलता है इसका मतलब केक हमारा तैयार है। केक को पूरी तरह से ठंडा होने के बाद इसके साइड्स को हम लूज कर लेंगे एक नाइफ की मदद से और एक प्लेट में उल्टा कर लेंगे। थोड़ा सा टैप करेंगे, चूंकि पार्चमेंट पेपर लगा था इसलिए वो आसानी से निकल जाएगा। धीरे से पार्चमेंट पेपर को हटा देंगे और चॉकलेट केक हमारा सुपर सॉफ्ट स्पॉन्जी तैयार है। आज मैं आपको बिना व्हिपिंग क्रीम और बिना चॉकलेट गनाश के एक सिंपल सा डेकोरेशन बता रही हूँ। इसके लिए मैंने ये कुछ पेपर के स्ट्रिप्स ले लिए हैं। आप चाहे तो इसे अपनी मनपसंद से कितना भी थिकनेस का काट सकते हैं। रेंडमली मैंने इसे अपनी केक पे बिछा लिया है और हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि वो स्टिक हो जाए केक से। अब हम एक छन्नी में थोड़ी सी Powdered Sugar ले लेंगे और इसे धीरे-धीरे पूरे केक पे छिड़क देंगे। अच्छे से इसे इवनली स्प्रेड कर देंगे ताकि हमारा केक का डिजाइन बहुत ही अच्छे से बनकर आएगा। अब धीरे-धीरे करके एक-एक व्हाइट स्ट्रिप को हम हटाते जाएंगे, बहुत ही आराम से करेंगे, नहीं तो हमारा डिजाइन बिगड़ भी सकता है। जैसे जैसे हम स्ट्रिप्स हटाते जाएंगे हमें हमारा डिजाइन दिखता जाएगा। और देखिए आप बिना व्हिपिंग क्रीम और बिना चॉकलेट गनाश के कितना सुंदर केक का डेकोरेशन हमने किया है। और आपका chocolate cake with easy decoration बिल्कुल तैयार है। आप इसे अपने चाय के साथ या ऐसे ही कभी भी खा सकते हैं। मेरी ऐसी ही आसान और क्विक रेसिपीज को देखने के लिए आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं और दी गई लिंक्स पर क्लिक कर सकते हैं।